स्वागति फ्रेंड्स आपके अपने होम साइस चैनल में हम लेशन फाइब देख रहे थे ज़्यादा बात ना करते हुए हम अपने लेशन पर ध्यान देते हैं तो हम लेशन फाइब देख रहे थे उसमें हमने देखा तरह तरह के रेशे के बारे में उन अनीक प्रकार के रे के बारे में कुछ जाने थे ठीक है ना तो आए आगे बढ़ते हैं हम यहां तक पढ़ लिए थे ठीक है ना बुनाई नीटिंग ग्रेन की से कहते हैं लूप की से कहते हैं जैकार्ड डॉबी बुनाई की से कहते हैं पूरक फिलिंग की से कहते हैं करगा मसीन के बारे में हमने क क्या क्या उसके वारे में जाना अब क्लास को देखिए बहुत अच्छी तरह समझ में आएगा आसा करते हूं कि मेरा पढ़ाया जाना आप लोगों को अच्छा अच्छे से समझ में आ रहा होगा शो आगे बढ़ते हैं हम अपने टॉपिक पर देखिए यहां से पढ़ना ब्र सब्सक्राइब थि ना वरसी को सुधान है जा रहा है ठीक है न किया बनता जा रहा है ऐसे ही तो गुति है सोको ठीक है तो अब जए देखें हैं गुत्यों की सत्रविक लडmb में होती है जो भी कपड़े गुत्य जाते हैं आर्पा घणती है उसकी है विकल्ग रूपर नी कि आपसे उसका रूप पूछ सकता है है न कि किस रूप में जब कपड़े को गुथे जाते हैं तो कौन से रूप में बनता है क्या त्रिभूज बनता है त्रिभूज बनता है ठीक है न विगर्ड बनता है गोलाकार बनता है तो ऐसे ही पूछ सकता है आगे देखते हैं और यह नहीं तीन या अधिक सूतों को गूध कर बनाया जाता है जो एक अस्थान से आरंभ होती है और अंतर ग्रंथित होने से फूरुश्रमाना अंतर होती है ठीक है न एक दूसरे में क्या होते हैं यह अंतर ग्रंथित होते हैं गुथे हुए होते हैं अब यहां क्या है एक दूसरे से गुथे हुए होते हैं जूते के फीतों अर्था जैसे जूते के फीते रश्रियों तारों के लिए रोधन और जालर जैसे वस्तुओं के वेड़ डिखाई देती है, ठीक है ना, आया समझ में आगे चलते हैं, नेट्स, नेट्स means, जाल, इंगलिस में जानते हैं ना, नेट, उसी को कह रहा है, नेट्स means, जाल, जो ऐसे ऐसे बुने जाते हैं, ये क्या है आपकी जाल के डिजाइन है इसी को कहा जा रहा है ये खुले जाली दार कपड़े होते हैं जिनमें सूतों के बीच में बड़े ज्यामित्ती अंतराल होते हैं अब ये ज्यामित्ती अंतराल ठीक है ना ज्यामित्ती अंतराल का मतलब आप कोई भी अर्था ज्यामित करें कि यह सब्सक्रांद के सब्सक्राइब सब्सक्राइब सबढभ कहते हैं इन्ट नाइंग करके बनाए जाता है अब यह हम हाथों दौरा भी बना सकते हैं और गया तरह तरह के मश्यूनों दूरा भी बंता है है आगे देखते हैं लैस व्याधर आपको पता होगा तरह तरह hybrid सूटों में देखते हैं लैस लगा होता है साडी के किनारों में लगे होते हैं ठीक है ना कोई भी बेवी फ्रॉक है कोई भी फैंसी चीजें है यह परदी है उस पर भी लगे होते हैं मेच पोस है जालर है हर जगह पर लैस लगी रहती है ठीक है ना तो उसी लैस की बात कर रह या विबर्त कारिय का मatलम है जिसे आप क्या क्छेते हैं जैसे शेद होते हैं होल होते हैं अग। श जल इस होता है यह क्या है तो उसी को कहा जा रहा विबर्त मिन्स क्या होता है । थोड़े थोड़े बुंदी बुदी छेद उसमें रहते हैं तो वही कहा जा रहा है ठीक है या सूत बटने अंतर वयान आर पार बुनाई और गान बांधने नाटिंग की प्रक्रियाओं में सम मिश्रण का उत्पाद है ठीक है ना आके बढ़ते हैं वस्त्र परिस्करण करगे से तयार होने के पश्चाति यदि आप वस्त्र को देखेंगे तो आप यह नहीं जान पाएंगे कि वही वस्त्र है ठीक है ना जब रेशे से धागा बन जाता है रील बन जाता है तो वह बहुत साथ सुथरा होता है लेकिन क्या होता है जब करगे मसीन पे चड़ता है हम आपको दिखाए ना यहां और भी तरह तरह के अब यह देखिए यहां क्या है यह करगा मसीन है ठीक है ना जब मसीन पर कपड़े को बुना जाता है जब बुनाई होती है कपड़े की तो क्या होती है तरह तरह के उसमें ग्रीश है तेल है मशीनों में भी तो लगे होते है ना वस्त्र की सफाई को वही कहा जा रहा है कि आप पहले देखेंगे तो वह वस्त्र वही नहीं लगेगा जो आप बाजार में देखते हैं ठीक है ना जो आप बाजार में देखते हैं उस पर क्या होता है परिस्क्रण की क्रिया हो गई रहती है फिनिशिंग की सफाई की क्रिया ह हो गई होती है ठीक है ना अगर मसीन से सीधे जो थान का कपड़ आप देखें वह भी साफ करके आता है लेकिन वैसे ही कुछ कपड़े उतारे जाते हैं तो वह कपड़े अभी पहननी योग यह नहीं होता आगे दिखते हैं बाजार में उपलब्द सभी कपड़ों का एक एक परिस्करड किया जाता है ठीक है ना जो भी कपड़े मार्केट में आते हैं पहले उनका एक से दो बार परिस्करड किया जाता है और सफीद कपड़ों को छोड़कर किसी ना किसी रूप में उनमें रंग मिलाया जाता है ठीक है ना अगर सफीद वस्तर आपको बनाने है तो उसमें रंग नहीं मिलाएंगे. देखते हैं, कोई-कोई कुर्टा-पथ meow मा होता है, या फिर दुपट्टे हैं, और चीज़े हैं, बेट सीट हैं, वाइट छाष्यक। उसमें नक रंग मिलाया जाता है, बलकि और समें मिलाया जाता है. परिस्करण वह विधी है जिसमें अध्यान से सुनियेगा यहां पर, इसके बारे में देखिए बताया जा रहा है, है ना, देखिए, परिस्करण वह विधी है, जिससे कपड़े का रूप रंग इसकी बुनावट अथ्वा विसिष्ट उपयोग के लिए उसका प्रयोग बद सकता है, ठीक है ना, उसमें बदलाव आ जाएगा अर्थात, जो परिस्करण अत्यांत आवश्यक माने जाते हैं, उन्हें नियमित कहा जाता है, ठीक है ना, जो बहुत आवश्यक माने जाते हैं, अर्थात किसी वस्त्र पे यह परिस्करण करना ही करना है, उसे क्या कहते है नियमित और अनियमित में आने जानते ही है रोज जिस कार्य को हम करेंगे वो भी नियमत होगा प्रती दिन जिस कार्य को करें हम प्रती दिन स्कूल जाने का काम कर रहें नियमित है प्रती दिन हम टाइम से जा रहें वो भी नियमित है तो यह परिस्करण की क्रिया यह नियमित अथ्वा इसका नभी नभी करण करना जिन्हें धोने पर हट जाने के बाद दुबारा लगाना पड़ता है ठीक है ना ऐसे कोई बात नहीं है कि ये हट जाएगा तो जैसे माड़ लगाना अब देखिए लगाना इसटार्च लगाना इसट ना किसी कहा गया है मार लगाना अथ्वा नीज चड़ाना अपने दुपट्टे पर लगाती है किसी और को छोड़िया आप लेकिन किसी स्कूल पर दुपट्टे वाली उनिफार्म देखिए कोई-कोई नौwork अदार्श की नहीं लागाना पड़ते लेकिन जो भी कॉटन का क्लबाटं होता है साड़ी उसमें क्या खरना पड़ता लगता है तो फिर वो क्या होते हैं हम जब इसका इस्तमाल कर लेते हैं तो यह फिर छूट जाते हैं तो वही कहा जा रहा है कि प्रिया ऐसा नहीं है कि फिर एक बार आप्रियों की धुल गया वस्त्र जब तक रहेगा तब तक उसका मजबूती रहेगा कारियों के याधार पर कुछ महत्पूर परिस्क्रण इस प्रकार है अब देखिए कितने कितने प्रकार के परिस्क्रण होते हैं अब पहला देख लेजिए क्या है पहला रूप रंग में परिवर्तन अर्थाज जो वस्त्र है उसके रूप में अभी यह आ पाई करना रगडण ब्लीचिंग सीधा करना तथा चिकना बनाना काइलेंडर परिस्क्रण करना और टेंटरिंग ठीक है ना में पॉइंट यहां देखिए अब कोई वस्तर है आपके पास थोड़ा ऐसे टेड़ा मेड़ा है ठीक है ना अब इसे क्या करना है आपको इस तो आप चादर का इस्तमाल कर पाएंगे, पिलो कबर का इस्तमाल करेंगे, मिचपोच का इस्तमाल करेंगे, नहीं ना? तो कुछ परिस्करड की क्रियाएं होती हैं, और यह सारे क्या होते हैं? मसीन द्वारा होते हैं. कैसे? मशीनों से होते हैं. तो उसी को कहा जाता है कि उसके रूप में परिवर्तन, रूप में क्या किया जाता है, परिवर्तन, है ना, समझ में आ रहा है, परिवर्तन, अब इसी रूप के परिवर्तन को हम क्या कहेंगे, टैंटरिंग, ठीक है ना, चारो तरब जब हम बराबर कर देते हैं, किसी वस्तर को, या फिर उसके याक्रिती को बराबर रूप में आ जाता है, वो अपने सही रूप में आ जाता है, तो उसे क्या कहते हैं, टैंटरिंग, वस्त्र को, अब यह कोई वस्त्र है, अब यह देखे जिए, इसका रूप बिगड़ा हुआ था, इसे क्या हो गया, सही रूप में हो गया, टैंटरिंग हो गया, और जब किसी वस्त्र को सीधा, समतल, बराबर कर दिय जाता है, भई मॅ सिनों वस्त्रे निकलेंगे तो तरह तरह के रोए भी उसमें निकलेंगे तरह तरह के रोए निकलेंगे गंदगी निकलेंगे तो उसे क्या किया जाता है प्रेस करने का काम किया जाता है ठीक है ना प्रेस जो की बड़े रूप में होता है और किससे होता है मशीनों के द्वारा ही हो कैलेंडर कहा है, कालेंडर कहिए, कालेंडर कहिए मौता है कि Coffee कोता सततता दानके स्थम्राइश टो किसी वालाइश गीXT प्राइह, समिनिग्टर बनाना, जैंतर प्रूमी प्राइश कहता है, जलिउटर को समतपटर क्रिवे इसे क्या यह इसे तो comment box में mention करिए और class अच्छा लगे तो ज्यादा से ज्यादा इसे like और subscribe करिए ताकि हम आगे आपके लिए और अच्छी तरीके से पढ़ाएं ठीक है ना तो दोनों का साथ मिलता है तभी कोई कारिय होता है तो जिस तरह हम आपका help करना है वैसे आपको भी हमारा help करना पड़ेगा तभी हम आगे बढ़ सकते हैं दोनों लोग ठीक है ना तो आईए देखते हैं दूसरा देखते हैं बुनावट में परिवर्तन बुनावट अथवा जो बुनाई की क्रिया हुई है उसमें परिवर्तन ठीक है ना अब उसमें क्या परिवर्तन हुई है आईए देखते हैं कैसे कैसे बताया जा रहा है है ना अब देखते हैं किस तरह बुनावट में परिवर्तन हुआ है इस्टार्च करना अथवर सरिश लगाना वीसीस कैले यह भी बराबर ही तो कर रहा है आप किसी वस्त्र पर आप अपने डुपट्टे पर क्या करती है मान लगा देती है तो आप देखती न प्रेस करती है तो वह डुपट्टा क्या होता है पूरा बराबर हो जाता है सही से आप ऐसे फोल्ड करके इसे सही कर लेती है प्रयोग में परिवर्तन अर्थात आप जिस वस्तर का इस्तमाल कर रहे हैं अगर वो सूती है तो कैसे प्रयोग करें उनी है तो कैसे प्रयोग करें नायलान है कैसे प्रयोग करें रेशम है तो कैसे प्रयोग करें अब सुनिएगा इसी बात को कहा जा रहा है किस तरह दोना और पहनना स्थाई प्रीश जल विकर्शन तथा जल रोधक जल रोधक शलब अभेद अगनी मंदन अथवा अगनी रोधक शिकुडन मुक्त अब देखिए सैन्फोराइजिंग की प्रक्रिया क्या कहते हैं ठीक है ना प्रयोग में परिवर्तन आप किसी भी वस्त्र को ले रहे हैं किसी भी वस्त्र को ले रहे हैं तो उसका प्रयोग कैसे करना है उसे कैसे करना यह सारी क्रियाएं अभी आपके लिए नहीं बताया ज रहा है जो यह यहां प्रोसेस हो रहा है परिस्करड की जो भी परिस्करड की क्रियाएं हो रहे हैं भी वस्त्र बुन के आपके पास नहीं आया है उस चीज को बताया जा रहा है कि किन किन प्रोसेस से आपके वस्त्र मार्केट में आती है बुजरने के बार ठीक है ना उसे किस वो जिस प्रकार के रिशी का रहेगा उसमें धोने का काम होगा कि वहन ना उसमें देखा जाएगा कि वह किस तरह व्यक्त के लिए आराम देए है इस थाई प्रेश अर्थाद घर पर आप उसमें कैसा प्रेश कर सकते आप कोई बिवस्द लेते तो दीखते हैं निदा लिखा खाऊता है ना, तू उसी बात को कहा है, जल वी करसर, जल कितना सोखेगा, जल नहीं सोखेगा, अगनी मंदक, अगनी रोधक है कि नहीं है, है ना, तू नहीं चीजों को बताया जा रहा है और इन सब क्रियाओं को किसी वस्तर पे करने को क्या कहते हैं, शैन फरराइजिंग कह कहते हैं आगे बढ़ते हैं रंगों में रंगों से परिस्करण अब रंगों से कपड़ी के चयन में चाहे उसे परिधान के लिए उपयोग किया जाना हो अथ्वा घर के अन्य कामों में रंग एक महतोपूड घटक है रंग हमें च्रिस हमें क्या करता है हम देखते हैं सूट कितना भी अच्छे रेशे का हो लेकिन उसके साथ अम उसका इंपने सीन मिलता है सस्ते में साड़ी मिलती है यह से बच्चों का टीशट मिलता है लेकिन अच्छा रहता है तो हमें लेने का cracked the हल्का फुलका हम सुद देख लिए फिर हम ले लेते हैं तो ये भी लुभावना चीज होता है क्या कलर जो की वस्तर पे लगा होता है जो पदार्त कपड़े को इस तरह रंगते हैं कि आसानी से रंग नहीं निकलता उन्हें डाई कहते हैं ठीक है ना और उस रंगाई को जो स्थाई कि जो इस्थाई कलर होता है वह क्या होता है डाई डाई जो होता है ना वह निकलता नहीं है ठीक है ना निकलता नहीं है तो ऐसे कलर किये जाते हैं उस पर ठीक है ना डाई करने का तरीका रेशो और डाई के राशाइनिक प्रकेड़ और वांचित प्रभावपन निर्भर करता है अब रेशो के अनुसार हम डाई करते हैं अब प्रोटीन रेशा है तो उस पर अलग तरह का डाई होगा रेशम और शूती रेशा है तो प्रोटीन रेशा है इस पर अलग तरह का डाई होगा तो अलग डाई होगा या फिर प्राकृतिक फाइबर है तो इस पर अलग डाई होगा जो हमारे रासाइनिक तंतु है उस पर अलग तरह के color चढ़ाए जाते हैं ठीक है उसी को काया रंग चढ़ाने का काम निम्नलखित अस्तरों पर होता है पहला देखते हैं रेशे के अस्तर पर और दूसरा क्या है सूत पर ठीक है ना रंग चढ़ाने का अलग-अलग तरीका है. एक रेशे पर विभिन्य रंगों के सूत अथवा डिजाइन वाले नम्दा फेल्ट के लिए हैं. अब देखिए यहाँ क्या किया जा रहा है? नम्दा और फेल्ट किससे बनता है? रेशोंसे बनता है. रेशे से ना की धागे से ना की सूत से ठीक है ना केवल किस से बनता है रेशे से तो यहां रेशे को रंगने में अब रेशे क्या होते हैं छोटी-छोटी होते हैं तो उन्हें रंगने का प्रोसेस अलग होता है अब यहां आजाएं यह सूत है सूत अस्तर पर जो सूत अस्तर पर अब कपड़े के अस्तर पर कैसे पक्की रंग की डाई के लिए शर्वाधिक शामानी विदी जैसे डिजाइन रंजक्य बाटी तथा टाई डाई और प्रिंटिंग ठीकर आई यह यह एक चीज नोट करते हैं ऐसे नहीं आप सब निचेंगे इसे ब्लेक पॉइंट में नोट करना चाहिए था सूत में रंगाई लिख लेते हैं ठीक है ना रंगाई प्रक्रिया कैसे होती है ऐसे ध्यान रहेगा आपको तो पहला हो गया आपका सूत ठीक है ना दूशरा हो गया सॉरी पहला हो गया रेशा पहले हम डालते हैं है ना पहले हम क्या डालते हैं रेशा फिर सूत सूत प्रस धागा बहुत होते हैं कि किसे हम धागा कहें किसे हम सूत कहें या फिर रैल जिससे समझ रहे ना और तीशरा क्या हो गया रंगाई में कपड़ा अब देखिए रेशी में कैसी रंगाई होता है जिसमें रेशी को रंगा जाता है अब रेशा आपका कैसी होता है इतना ही छोटे छोटे तो होते हैं और जिससे क्या बनता है नमदा नमदा मैं भूल लही थे देखियो फेल्ड ठीक है दो में रंगाई होता है अब सूत और जो धागा है उसमें क्या किया जाता है कि धागे को भी धागे अर्थात जैसे मालेजे ये लच्छिया है ठीक है ना लच्छी के फार्म में रंग सकते हैं उन देखें हैं आप उन आता है ना तो ऐसे भी रंगा जाता है सीधे धागे को ही रंगा जाता है इसमें धारीदार रहेगा अथवा अन्ने बूने पैटरने का इस्पोर्ट हो सकता है चाहे जैसा भी हो चाहता है धागे के फार में अर्थात रंगाई तीन प्रक्रिया में होती है एक तो रेशा रंगा जाता है एक धागा रंगा जाता है चाहे सूत कही है और तीशरा क्या होता है? कपड़ा. सफेध कपड़ा सीधे बना हुआ है. मसीन से निकला हुआ है. मतलब सारे प्रोसेस के बान. और वो कपड़ा क्या है? सफेध हैं. और उस कपड़े को सीधे रंगते हैं. जिसमें देखते हैं ना? tie-dye कह सकते हैं इसमें कपड़े में क्या करते हैं tie-dye tie-dye batik है ना printing यहां होई गया printing printing ठीक है ना अब question देखिए question कैसे पूछ लेता है निम्नमें से tie-dye किस रूप में रंगते हैं अब क्या आपको पता है कि किस रूप में रंगते हैं रेशे के रूप में रंगते हैं कि सूथ के रूप में रंगते हैं कि कपड़े के रूप में रंगते हैं तो हम कपड़े के रूप में रंगते हैं ठीक है निम्न मेंसे नमदा या फिर और कठीन बनाएगा तो फेल्ट लिख देगा निम्न मेंसे फेल्ट की रंगाई होती है तो फेल्ट की आपको पता होना चाहिए कि फेल्ट की कैसे बनता है वो कपड़ी से बनता है कि रेसे से की धागा से किस से बनता है सूत से तो जब जानेंग है हम इससे धेर सारा क्वेस्चन आपके लिए लाएंगे अभी इतना जानी है लेकिन जो भी समझ रहा है बार-बार पढ़ने की कोशिस करिया और अर्थ समझने की कोशिस करिया छपाई प्रिंटिंग ठीक है ना छपाई को क्या कहते हैं प्रिंटिंग अर्था किसी वी वस्त चाथ वा विशीष्ट भी दिया इसमें रंगो का इस्त्दानिक रिट अनु प्रियोग होता है जो डिजाइन तक सीमित होते है ब्रिंटिंग में वी से उपकड़ो का उप्रिंटिंग होता है जिससे रंग किवल व्ीशीष्ट छत्रों तक ही पहुच पाते हैं अर्थाथ ह हमारे पास कोई चीज है उतसे ठपा मार दी यह तो क्या हुआ यहीं तग रंग पहुंचा अब दिखते हैं डिजाइन कैसे होता है तो इसी तरह से होता है जैसा हाथ में करड़ो द्वारा प्रिंटिंग की जाती है और दोगी के अस्तर पर रोलिंग प्रिंटिंग ठीक है ना और दोगी के अस्तर पर रोलर प्रिंटिंग अथ्वा आटोमेटिक स्क्रीनिंग प्रिंटिंग की जाती है आटोमेटिक का मतलब रोलर का मतलब क्या हो ग वैसे ही होता है और दूसरे यह रूरल भी अलग अलग तरीके के होते हैं ठीक है ना और आटोमेटिक स्क्रीन प्रिंटिंग है सीधे वस्त्रे डाली उस पे छपा छपाया निकल जाता है आगे बढ़ते हैं अगे देखा जाएं कपास देख लेते हैं नेक्स्ट अगला हम अगले लेक्चर में देखेंगे अब देखेंगे यहां पर कपास कुछ महात्तोपूर्ड रेषे ठीक है ना, जुसमें महत्तोपूर्ड रेशों में सबसे पहला क्या दे दिया है आपका कपास, ठीक है, क्या दे दिया, कौटन, आए दिखते हैं, परिधान और घरेलू बस्त्रों में कपास रेशे का शर्वाधिक उपयोग है, है है, हम ठंडी गर्मी बरसात हर समय रेशे का प्रयूग करते हैं, अदर्वाइच, अन्य रेशों को तो हम बस लेके फैशन के तौर में बस रखे रहते हैं, अटैची और सूटकेस में, लेकिन इसे हम डेली यूज करते हैं, भारत पहला देश है, जहां कापास उगाई और उपयोग की जाती है, ठीक है ना, फादर आफ कॉटन किसे कहा जाता है, भारत को ही, किसे, इंडिया को कहा जाता है, ठीक है ना, लेकिन पैदावार जदा अमेरिका में होता है, है ना, चीन में हो सकता है, तो आईए आके देखते हैं, अभी भी यह शर्वादिक कापास उगाने वाला छेत्र में से एक है, है कापास के रेशे में, कापास के पौधों में वीज फल से प्राप्त होते हैं, प्रतियेक वीज में काफी मात्रा में रूवे होते हैं, अब रूवे ही क्या होती है, रेशी होते हैं, और रेशी क्या होती है, कॉटन रेशी होते हैं, जब वीज पक जाते हैं, तथा फली ठीक है ना कहां भेजा जाता है अगली प्रॉसेस के लिए यह खेतों से निकाल के इन्हें फिर देखिए हम आपको दिखाने कोचिस कर रहा हैं देखिए यही आपका क्या है कपाश है ठीक है ना अब यहां देखिए यह फट गया है ना यहां पर यही आपका कपास है कॉटन है आपका ठीक है और यह देखिए अभी पोट से है यह फूटे नहीं है यह सब क्या है आपके पोट से है यह नहीं अभी फूटे है और जब यही पक के फूट जाते है तो यह सारे रेशे क्या हो जाते है फैल जाते है जिसमें बीज होते है ठीक ह आप्टितियों ना तो ऐसी ही का पास होता है . अब इनका दिखते हैं गुडधर्म जो किये क्या है बहुत ही इंपाटैंट है कर दृछ पढ़ी हे इसे ध्यान से पढ़िए कर दा 쉬 प्रकॉतिक- only लोजिक ए अब आपको दे दिया कि cellulosic रेशा, अब आपको दे दिया रेशा, मौन, नायलान, कपास, तो क्या होगे, कपास पे आप ट्रिक करेंगे, यह सबसे छोटा रेशा है, जिसकी लंबाई एक शेमी, एक शेमी से, एक शेमी से, पांच शेमी, ठीक है, तक होता है, इसलिए सूत अथवा बनाया गया कप बड़ा, देखने में चमक हीन होता है, ठीक है, अब क्यों चमक हीन होगा, अब इसका देखिए, कितने छोटे-छोटे रोए हैं, यह देखिए, कितने छोटे-छोटे रोए हैं, यह छोटे-छोटे रोए हैं, अब इतने ही छोटे-छोटे रोए को आप निकालेंगे, तो लेते हैं कि या बड़े वड़े घ्ता इसकी मॉलिक्ता इर्था जो मॉलिक्ता इसका दोने हाथ में बाती के लिए जाएक उसे प्रेस करें दो बार हाथ को तीन बर चार बर करिए तो दोखिए वो चमक नहीं दिखाई देगा जो आप cotton ऐसे रूई लेके अपने हाथ में अभी बनाने की कोशिस करते हैं उसके चमक और उसके चमक में देखिया अंतर होता है ठीक है ना तो चमक हीन मैं question बनाऊंगी यहां से वे चमक हीन होता है और छूने म यह खुरदुरा होता है यह वजन में आन्य अधिकांस रेशों की तुल्ला में भारी भी होता है अगला देखते हैं कपास में नमी शोकने की अच्छी चमता होती है आपको पता ही होगा और यह सरंता से सूख भी जाता है सही बात है इसके लिए गर्मियों में उपयोग आर सभी मौशम में पहनते हैं जो भी हमारा समर का मौशम है इसमें हम ज्यादा ही इसका प्रियोग करते हैं यह हमारे लिए आरामदी होता है लाश्ट देखते हैं भिन भिन भार अर्थात अलग अलग भार के होते हैं सोचमता के होते हैं बनावट के होते हैं भाई जहां की तरह तरह के खाद रहे, बीज की अच्छी क्वालिटी रहे, तो उसका अलग रिशा हमें मिलेगा, चाहे कोई भी चीज रहे, उससे अलग थोड़ा हाई क्वालिटी का मिलेगा, सभी वस्तर कपास के सूच से बनते हैं, जैसे मसलीन, अब देखिए कौन-कौन से वस्तर कपास चाहदर, बनाने का वस्तर और परिस्क्रण और फिनिशिंग, शामागरी, तियाद, कुछ सूती कपड़े, जो बाजार में उपलब्द हैं, ठीक है ना, तो इसी को बताया जा रहा है कि कपास के क्या-क्या, किस-किस तरह से कपास कैसे बनता है, और कैसे होता है, क्या-क्या उसकी वस्तर बनाए जाते हैं, ठीक है ना, आज का लेक्चर हम यहीं खतम करते हैं, आसा करती हूँ कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगे तो जरूर फ्रेंड्स, लाइक और सुस्क्राइब करिए, आप जितना ही हमारा साथ देंगे, हम आपका उतन ठीक है, ठीक है, तो अकले लेक्चर में मिलते हैं, तब तक के लिए फ्रेंड्स, बाई बाई